माइक्रोटेक ने अपनी नई इन्वर्टर और होम UPS सिरीज लाँच करने की घोशना की है बिजली उद्योग में अत्यदिक कॉंपिटीशन होने के बावजूद भी माइक्रोटेक टेक्नलोजी एडवांस्मेंट और क्वालिटी में उच्चतम इन्वर्टर और होम UPS को डिजाइन करने में अपना ध्यान केंद्रित रखती है लाँच किये गए इन्वर्टर और UPS की नई रेंज न्यू टेकनलोजी को और प्रगती को प्रदर्शित करती है जो पावर बैकप में सर्वस्ट्रेश्ट आउटपुट की पेशकर्ष के अलावा बिजली बचाने में मदद करता है माइक्रो टेक इंटरनेशनल के अध्यक्ष और प्रबंद नेदेशक सुबोध गुपता ने कहा बिजली बचत लाप प्रदान करने के अलावा आज लॉंच किये जा रहे उत्पादों की नई सिरीज सुन्दरता की द्रिष्टी से भी आकरशिक है हम एक कमपनी के रूप में निरंतर अनुसंधान और विकास कार्रे पर ध्यान के रित्क रखते हैं ताकि हम बाजार में अग्रणी और उन्नत उत्पादों को पेश कर सकें अगर उद्योग और सरकार तालमेल बिठाते हैं तो भारत अपनी उर्जा दक्षता और जलबायू परिवर्तन के लक्षियों को पूरा कर सकता है इवेंट में लॉंच किये गए कुछ नए उत्पादों में नई लुक्स LCD होम UPS सिरीज शामिल है ये UPS रेंज एक इन बिल्ड माइक्रो कम्प्यूटर के साथ आती है जो बिजली कटोती के दौरान भी आपके घरों को हमेशा रोशन रखने का वादा करती है कंपनी ने अपनी इमरलिन प्रीमियम UPS सिरीज के लॉंच की भी गोशना की है UPS सिरीज में भारी वजन संभालने की इक्षमता है और ये अपने शांदार लुक के साथ आपके खर की सुन्दरता में चार चान लगाता है इसका फाइल स्टेज बैटरी चार्जिंग मेकेनिस्म बैटरी को अच्छा रखता है और लंबी बैटरी लाइफ भी प्रदान करता है गुपता जी ने साथ ही कहा आज हम भारतिय बाजार में स्मार्ट हाइब्रीड यूपीए सिरीज की तरह यूपीएस की एक व्यापक सिरीज लॉंच कर रहे हैं ये डिजिटल और साइन वेव टेकनोलोजी का एक आदर्श संयोजन है जो आपको दुनिया का सर्वश्रेश्ट नॉइसलेस परफॉर्मेंस और अधिक भार संभालने की ख्षमता प्रदान करता है बीस वर्ष अपनी फैक्टरी में वर्कर्ज के जाध बुजाओ रहे हैं में करीब का दर्द समसता हूं उसकी खालना को समस्ता हूँ तो इसलिए और मैं देश की सेवा और राष्ट के लिए टीस समर्पन के भाउ की सेवा को समसता हूँ मैं एक भारतवासी होने के नाते अपने कर्टवे को समझता हूँ तो इसलिए आप कुछ जान के आश्च्रे होगा कि हम हर संडे को अपनी फैक्ट्रियों में हवन करते हैं सुबह राश्टेगान से हमारी फैक्ट्री की हर शिफ्ट स्टार्ट होती है फिर पांच मिनट-दस मिनट उन्हें जैसे स्कूल में पीटी कराई जाती थी तो फिर किसी का हाथ जाम नहीं होता, किसी की ताम जाम नहीं होती एक छोटी-छोटी जीवन की चीज़ें होती हैं क्योंकि हमारे जो वर्कर भाई हैं वो हमारे समाज का रोजगार तो उने मिल रहा है लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि 10 घंटे काम करना, 12 घंटे काम करना प्रती दिन एक घंटा घर जाने में, एक घंटा घर से आने में आप सोचो क्या वो अपने बच्चों का मुँ देख पाता है क्या वो अपनी पत्ती से बात कर पाता है हमने सभी चीजों को ठीक से समझा कि ठीक है कंपनी के उपर थोड़ा फाइनेशल बडन पड़ेगा पर आप बिलीब नहीं करेंगे सच मुछ में हमने 8-8 घंटे की 3 शिफ्टें कर दी जिससे लोगों को रोजगार भी मिला उसका जीवन भी बहतर हुआ हम उनको 20% का बोनस भी देते हैं यूनिफॉर्म शूज मतलब वो एक कबीर दास का दोहा है चीडी ले गई चोंच में नदी न घटे हो नीर दान दिये धन न घटे कह गए संथ कबीर मैं हिंदी मेडियम से हो ना मैं सचा हिंदू सानी हो सचा भारतिय हूं मुझे तो खुशी होती है और ये हम अपने लिए तो देखो सभी करते हैं अपने लिए खुद के लिए और अपने दो बच्चों के लिए माबाप का नाम भी शायद कुछ लोग जोडते हैं कुछ नहीं जोडते समय और कल्यूक की ऐसी विशम स्थिकी है पर इश्वर अगर किसी को भी प्रेणना दे कि हम समाज के लिए भी कुछ करें राष्ट के लिए भी कुछ करें क्योंकि देता वो है हम तो केवल उसमें हमें चुना है एक जरिया है बैंक में जो कैशियर होता है बैंक का कैश उसका नहीं होता ता अपनी प्रडक्स के बारे में कुछ बता है फ्रडक्स के बारे में मैं आपको कम बताऊंगा मैं प्रडड़क्स को डेवलब करता हूं I take I lead the R&D development कंस्यूमर की नीट को समझते हुए कि अगर ये बैटरी चार्ज होगी तो कितने घंटे में चार्ज हो जाएगी अब जो चार्जिंग का स्टेटस है उसके बाद ये कितने घंटे का मुझे बैकप दे सकती है और जब बैकप दे रही होती है तो उसका लोड क्या है हमने ये कस्मर की कंजूमर की एक नीड मार्केट से फीडबेक आया तो देखा कि आज कर लोग इसे केवल ट्यूबलाइट और पंके के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं बलकि अपनी लोजगार के लिए मदद में भी इस्तेमाल करते हैं सिलाई मशीनों पे अगर दो गंटे के लिए लाइट चले गए और आपने 20 कारीगर रखे हुए तो आपके बिजनस का तो बंटा धार हो गया तो ये जो इन्वर्टर है लो कॉस्ट इन्वर्टर मैं बोलूँगा क्योंकि ओनलाइन यूपियस बगरा महंगी होती है ये एक जीच का सोलूशन है तो ये इन्वर्टर लगा कि वो दो से तीन गंटे चार गंटे अपनी फैक्टरी अपने कारीगरों को काम देता है क्योंकि जो एक छोटी इकाई होती है एक स्मॉल माइक्रो इंडस्टरी होती है उसके ओपर फानेंचल कंस्टेंट्स बहुत होते है उसे सुबह रोज जंगल में जाके कमाना होता है पर पावर रींग हमने लांच करी है जिसकी लोड सपाइटिटी सबसे जादा है जिसके बजट कम भी है वो भी बिजली का आनंद ले सके और अपने सारे काम कर सके उसके साथ ही हमने ये था हमारा एक एक कंस्यूमर यही से लेके हमने दूसरे कंस्यूमर का भी ख्याल रखा है कि आज जिसकी नीट बहुत जादा इवाल्व हो चुकी पहले सिरफ नीट थी कि हमें दो लाइट दो पंके चलाने आज नीट बदल गई है आज कंस्यूमर को हमने सारे प्रोड़क्स चलाने की इस्टा है घर पे उनके लिए भी हमने प्रोड़क्स लांच करें जो लुक सीरीज है हमारी प्रीमियम एल्सीडी सीरीज उसको लांच के है वहाँ पे कंस्यूमर ये भी देख सकता है कि आज मैंने कितना लोड चला रखा है कितने घंटे मेरा ये लोड चलेगा बैक अप टाइम उसको दिख जाएगा और जब लाइट आ रही है तो कितने घंटे में मेरी बैटरी वापस रीचार्ज हो जाएगी कि जब लाइट जाए मेरे को वापस से पावर बैक अप मिल सकता है प्राइस का अगर आप बदा सके कहां पर स्टार्ट होगा जो इंवर्टर हमने आज लाउंच करें और होम यूपियर ये प्राइस लेके कंजूमर के लिए 4,000 से लेके 20,000 तक लाउंच करें जिसमें अलग-अलग प्राइस पॉइंट पे अलग-अलग कपैसिटी के इंवर प्राइस वो ले सकते हैं और अलग-अलग लोड अपने घर पे चला सकते हैं